हेलो फ्रेंड्स, अभी शाम का समय है और मैंने बोला मैं आप लोगों से बातें कर लूँ, बैठी थी। श्रेया खाना खा रही है और ठंड बहुत ज़्यादा है तो मैंने ये स्टॉल बांधा हुआ है कान में। और आज हिम्मत करके मैंने अपना पुराना ब्लॉग देखा और अभी वो चल भी रहा है। आप लोगों ने भी देखा होगा उस ब्लॉग को, जो कि शुक्ला जी हैं उसमें। और मैं शुक्ला जी से कह रही हूँ कि कब आओगे मेरी वीडियो पर, तो उन्होंने कहा जब समय आएगा। तो वो अभी तक आए ही नहीं मेरी वीडियो पर, बस उनकी चर्चाएँ हैं। तो बहुत हिम्मत करके मैंने वो वीडियो देखा और मैं अपने आप को रोक नहीं पाई। दो तीन ब्लॉग देखे मैंने, मालूम है अपने पुराने वाले दो तीन ब्लॉग देखे। एक देख लेती हूँ ना हिम्मत करके, पहले तो मैं नज़रें चुराती हूँ कि नहीं देखना नहीं देखना, जैसे तैसे मैंने एक देख लिया तो फिर मेरी ना इच्छा होने लगती कि नहीं अब ये वाला भी देखूँ वो भी देखूँ। फिर मैं ना अपनी अपनी माँ का sindoor देखती हूँ ना तो मुझे अच्छा नहीं लगता है। मैं सोचती हूँ कि वो लाइफ कितनी अच्छी थी मेरी, कि कितनी अच्छी, यानी वो लाइफ कितनी अच्छी थी मेरी, जो मैं सच में अब मेरा कुछ भी करने का ऐसा मन नहीं करता है। पहले शुक्ला जी कहीं से भी आते थे ना तो वो बोलते थे क्यों बेड सही नहीं है, चादर नहीं चेंज किया, या फिर कोई भी सामान यहाँ से वहाँ कोई भी चीज़ रखी रहती थी तो वो डांटते थे क्यों ये सामान वहीं का वहीं रखा है। अब जो जहाँ रखा रहता है, कोई डर नहीं, कोई कुछ नहीं। मन किया तो कर लिया, मन नहीं है तो नहीं किया। श्रेया टीवी देख रही है ना, इसलिए थोड़ा सा बैकग्राउंड में टीवी की आवाज़ आएगी। जो आस्था, जो लगन से मैं पूजा करती थी, अब मन नहीं करता हूँ, कर तो लेती हूँ पर पर वो मन नहीं करता है, वो आस्था नहीं रहती है। हर बार मैं कुछ ना कुछ मांगती थी, एक लगन रहती थी शायद भगवान वो चीज़ पूरी करेंगे, तो मैं मांगती रहती थी।
पूजा ही मैं लालच में करती थी, पर मन से करती थी, आत्मा से करती थी, पर अब मुझे कुछ नहीं चाहिए, मैं कुछ नहीं मांगती और कोई आस्था, कोई लगन नहीं है भगवान के प्रति। आज मैं दिल की बात बता रही हूँ। ना किसी मंदिर जाने का मन करता है, ना ही खुद के मंदिर में कि बस एक काम के उससे करती हूँ मैं तो कि हाँ भगवान जी को नहलाना है, नहला दिया, उनको वस्त्र पहना दिए, जो भी रहता है वो कर देती हूँ। बस एक काम रहता है मेरा। वो आत्मा, वो लगन नहीं रह गई है भगवान के प्रति। बहुत दिन बाद रोई हूँ आज मैं। पता है, सोचती हूँ क्यों किया ऐसा, किसी के साथ नहीं होना चाहिए ऐसा जो मेरे साथ हुआ। मेरे साथ तो ना, अरे शुक्ला जी जैसे ही गए ना तो सारे लोगों के चेहरे भी पता चल गए कि कौन कैसा है। पहचान गई मैं कि कोई किसी का नहीं होता है। आज मैं अकेली हूँ, कोई नहीं है मेरे साथ, सबने मेरे हाल पर छोड़ दिया। जब वो गए थे तब हम हैं, हम हैं ऐसा बोलते थे लोग, पर अब सब मतलबी लोग मिलते हैं, जिनको मतलब रहता है वही लोग मिलेंगे, बिना मतलब के कोई नहीं, मतलबी लोग रहते हैं। अगर जिसको मेरे से कोई काम होगा तो वही बात करेगा, अदरवाइज़ मैं क्या हूँ, कैसी हूँ, कैसे जी रही, कुछ भी नहीं। मैंने भी सबसे बातें करना बंद कर दिया, मुझे भी किसी से मतलब नहीं है, मैं अपने हाल पे ठीक हूँ। ब्लॉग तो शूट करती हूँ, जो भी करती हूँ बता देती हूँ, बस उस हंसी के पीछे कितने दुख, कितने दर्द छुपे हुए वो बयां नहीं करती हूँ मैं। और कभी-कभी बस मजबूर हो जाती हूँ तो मैं आप लोगों से कह भी देती हूँ कि हाँ मैं ऐसी हूँ। दुख इस बात का नहीं है कि लोगों ने मेरा साथ छोड़ दिया, दुख इस बात का है कि मैं झूठी दुनिया में जी रही थी और आज पता चला कि ऐसे ऐसे लोग भी रहते हैं। सब इतना बड़ा कुछ लिखा हुआ था मेरी लाइफ में, मैं बस यही तो देखती हूँ। जब मैं अपने पुराने ब्लॉग देखती हूँ ना तो मुझे लगता है कि बताओ मैं कितने अच्छे से ब्लॉग शूट कर रही हूँ, कितने अच्छे से हंस रही हूँ, कितने अच्छे से हर चीज़ कर रही हूँ पूजा पाठ से लेके पर इसके बाद मेरे साथ क्या होना है ये मुझे कुछ भी नहीं पता था। और आज मैं किस सिचुएशन में बैठी हूँ, कैसे बात कर रही हूँ। किसी के साथ ना हो ऐसा भैया, किसी के साथ ना हो। बहुत तकलीफ़ होती है, बहुत दुख, इसके लिए बहुत हिम्मत चाहिए होती है। अकेले हर चीज़ हैंडल करना बहुत बड़ी बात होती है, बहुत बड़ी बात। मेरे लिए तो बड़ी बात है, मैं सच बताऊं, बिना किसी के सपोर्ट के लोग अभी भी मुझे डीमोटिवेट करते हैं, है ना। किसी से अच्छा कुछ तो बनेगा नहीं। गड्ढे में ढकेलने के लिए बहुत लोग धक्का देने के लिए मेरे पीछे खड़े हुए हैं कि ये गड्ढे में गिर जाए। पर मैंने क्या किया है, आजकल मैं किसी से मतलब नहीं रखती हूँ, मैं अपने से मतलब रखती हूँ। शुक्ला जी के जाने के बाद मैंने खुद को पहचाना है, मैंने खुद को देखा है कि इस रुचि का कौन है, मैंने ये देखा है। देखा जाकर तो पता चला कि कोई नहीं है, इस रुचि का कोई नहीं है। ये देखो, ये है सुहाना, जो कि झूठी लाइफ जी रही थी, है ना। कुछ दिन की रंग भरी लाइफ थी, ये मांग भर रही है। कुछ दिन की रंग भरी लाइफ थी, जो देख के ही अजीब लगता है। और अब देखो, बिंदी, सच बताऊं तो शुक्ला जी कहते थे जिस दिन मेरी मांग में अगर sindoor ना दिखे, ऐसा तो कभी होता नहीं था, पर कभी कभार अगर मैं मैंने हेयर वॉश किए हैं और मैं भूल गई हूँ या कुछ भी, ऐसा बहुत कम होता था, बिंदी गिर गई है, ध्यान नहीं दिया, तो वही टोकते थे, बोलते थे कि बिंदी लगा ले, अच्छी नहीं लग रही है, कैसी लग रही है आज, है ना। तो लगा लेती, पर आज मेरी बिंदी भी नहीं है, मांग भी नहीं है, तो कहने वाले नहीं हैं।
मेरी खाना नहीं खाती थी तो बोलते थे खाना खा ले। मोबाइल में लगी रहती थी, यानी मोबाइल खूब चलाती थी मैं। बस यही था एक यानी मेरा मेन मोटिव कि मुझे ना अपना जो चैनल है ना, उसको ग्रो करना। भगवान जी से प्रार्थना करती थी कि मेरा चैनल ग्रो हो जाए। तो मैं उसी में लगी रहती थी। कुछ भी शूट करती थी, एडिटिंग करती थी, बस बार बार देखती रहती थी। तो बोलते थे दिन भर लगी रहती है, अब सो जा, अब सो जा। जबकि उस समय तो कोई वो नहीं था कि मुझे पढ़ाई करना है या कुछ भी ऐसा। वो तो मैंने ऐसे ही चुन लिया है कि मेरा माइंड वहाँ पर लगे रहे, मेरा दूसरी जगह ना जाए। और आज तो हार गई मैं, आज नहीं रोक पाई अपने आप को, आज बहुत मूड ऑफ है मेरा। चलो तो इस वीडियो का एंडिंग हम यहीं पर करते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।